सरकार में कि जो रियल वेजेस कहे जाते, सही में जो प्रतिदिन की आमदनी हुआ करती थी, रियल वेजेस जो कहे जाते थे, वो करीबन साढ़े चार, साढ़े चार परसेंट की गत की दर से पूरे दस साल बढ़े और खासकर आखिरी के यूपीए टू में तो छह, साढ़े छह प्रतिशत हर साल की रेट से वो बढ़े। और ये रेट मोदी सरकार के आठ या नौ साल में गिरकर दशमलव आठ रह गया, यानी समझ लीजिए बिल्कुल ही नगण्य सा। और मैं एक नंबर आपके सामने जरूर बताना चाहता हूं जो और अच्छी तरीके से इस आंकड़ों को आपके सामने रखेगा। उन्नीस सौ सत्रह में जब ये दर बिल्कुल नीचे आकर उसके बाद एक तरीके से जीरो की तरफ पहुंचा, तो ये माना जाता था कि हमारे रियल वेजेस जो है कृषि में वो उन्नीस हजार चार सौ पचास रुपया महीना है। और आज इतने सालों की विकसित भारत, आत्मनिर्भर विकसित भारत की दरों के बाद वो पहुंच गया है केवल दो हजार बीस हजार उनतालीस तक, यानी आठ या नौ साल में मुश्किल से शायद आधा एक परसेंट ओवरऑल बढ़ा है। और अगर आप सीधे सीधे इसको उस बात से लें, आधा एक परसेंट ओवरऑल बढ़ा है। और अगर आप सीधे सीधे इसको उस बात से लें कि एग्रीकल्चर में डिस्ट्रेस, एग्रीकल्चर में आप समझ लीजिए समस्याओं के बावजूद जब छह साढ़े छह करोड़ इंसान और वहां बढ़कर जाता है तो यही होगा। जहां एक मजदूर को काम नहीं मिल रहा था, अगर वही काम तीन तीन मजदूर, चार चार मजदूर मांगेंगे तो फिर कीमत अगर सौ रुपए में लेबर मिलता था वो अस्सी रुपए पर आ जाएगा, साठ रुपए में आ जाएगा। और जिस आदमी को मुश्किल से सौ दिन का, अस्सी दिन का, सत्तर दिन का काम मिलता था वो शायद तीस दिन या चालीस दिन पर आ जाएगा। ये तो ये दो बड़ी महत्वपूर्ण बातें मैं चाहता था आपके सामने इनका उल्लेख करूं। और, और तीसरी चीज, आपने एक और चीज देखी होगी कि अभी सरकार ढिंढोरा पीट रही है कि साहब जो हमारे यहाँ बेरोजगारी का दर है वो बहुत कम हुआ है। उन्होंने ये माना था कि आज से तीन चार साल पहले बेरोजगारी का दर अपनी ऐतिहासिक दर पर आठ दस प्रतिशत के करीब पहुंच गया था, दस ग्यारह प्रतिशत के करीब, उसको सरकार ने भी माना। और अभी वो आंकड़ा दिखा रहे हैं पांच या पांच दशमलव दो प्रतिशत का, और वो कह रहे हैं कि बहुत अच्छा हम लोगों ने प्रगति की है। लेकिन एक आंकड़ा वो उसमें आपको बताना भूल गए कि जो सबसे ज्यादा इसमें रोजगारी बढ़ी है वो एक ऐसा नंबर है, और मैं चाहूंगा कि अगर आप लोग सब सरकार की इस विकास दर पर विश्वास करते हैं और इस बेरोजगारी के आंकड़े पर विश्वास करते हैं तो आप भी सब इसी कैटेगरी में अगली नौकरी करिएगा। उसे अनपेड फैमिली लेबर कहते हैं, मतलब बिना पैसे के अपने परिवार में काम में जुट जाना। यानी अगर आप यहां शाम को काम छोड़ के घर जाएं और अपनी अम्मा के लिए कुछ बर्तन का काम कर लें या अपने खेत में हल्का सा जो, वो खेत जोत लें, तो वो उसको रोजगार की मानक मानी जाती है। दुनिया में हिंदुस्तान केवल एक देश है, करीबन चालीस बयालीस देश ऐसे हैं जिनमें रोजगारी और बेरोजगारी के आंकड़े इकट्ठा किए जाते हैं। हिंदुस्तान ही एक ऐसा देश है जिसमें अनपेड फैमिली वर्कर को एम्प्लॉयड माना जाता है, और वो नंबर पिछले छह से सात साल में आपको मैं इसके आंकड़े बताता हूं किस तरीके की प्रगति हुई थी। जब 2004 में मनमोहन सिंह जी की सरकार आई थी तो करीबन 10 करोड़ लोगों को गिनती से माना जाता था कि अनपेड फैमिली लेबर है। जब मनमोहन सिंह जी की सरकार 2013-14 में हटी तो 12-13 का आखिरी आंकड़ा है 2012 का, ये करीबन सात करोड़ के करीब पहुंच गया था, बहत्तर मिलियन के करीब। और ये 2017 तक ये पहुंच गया था और भी कम, करीबन बावन तिरपन मिलियन के करीब, यानी समझ लीजिए सवा पांच करोड़ के करीब। आज ये आंकड़ा साढ़े नौ करोड़ पर है और ये वही चार साढ़े चार करोड़ लोग हैं जो दर दर भटकते हैं, जिनको कोई काम नहीं मिलता है और केवल अपने घर में जो व्यवसाय चल रहा है, अगर पिताजी की दुकान है या उनका हल उन, उनकी खेती है उसमें थोड़ा सा हाथ बटा लिया, या अम्मा की मदद कर दी, या टायर पंचर की दुकान में आपने हाथ जोड़ लिया जिसमें आपको पेमेंट कोई नहीं मिलती है, उस आंकड़े से सरकार ने अपने बेरोजगारी के आंकड़ों को बढ़ाया है। ये तीन मुख्य आंकड़े मैं इसलिए देना चाहता था कि जो बद से बदतर हालात आज हमारे खेतीहर मजदूर की, मजदूर की, किसानी करने वाले व्यक्ति की, इंडस्ट्रियल लेबर की है, वो इस बात को दिखाता है कि कितनी बुरी तरीके से हमारी अर्थव्यवस्था की नियोजन इस सरकार ने पिछले कुछ समय में किया है। साथ साथ अगर आप केवल सामान्य कीमतों की बात कर लें, इन्फ्लेशन की बात कर लें, तो और आंकड़े कर कर अपना ये वक्तव्य खत्म करूंगा और फिर अपनी जिन किन कारणों से और इसी से जुड़ी हुई तर्कों से किस तरीके से श्रमिक न्याय के जो हमारे वायदे आए हैं वो क्यों आए हैं, कैसे आए हैं, और हमारे हिसाब से उनका और आने वाली दो साल भर, दो या तीन महीने के बाद जब इंडिया अलायंस की सरकार आएगी तो किस तरीके से हम अपनी नीतियों में इन इन विषयों को, इन समस्याओं को अपने सामने रखेंगे, उसका मैं दो एक मिनट आपके सामने समय लेना चाहता हूं।